तो दोस्तों, आज हम आपके लिए सुपर टेस्टी और जल्दी बनने वाली chana chaat की रेसिपी लेकर आए हैं। और यकीन मानिए, जब आप इस तरीके से ये chaat बनाएंगे तो बाकी सारे तरीके भूल जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए फिर इस नई रेसिपी को देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने 200 ग्राम chole लिए हैं, जिसे मैंने रात भर भिगो कर रखा था। अगर इसे अच्छे से भिगोएंगे तो ये जल्दी से पक जाते हैं और बहुत अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाते हैं। अब इसे हमें कुकर में डालना है और साथ ही डालेंगे पानी। तो पानी आपको इतना डालना है कि chole अच्छे से भीग जाए, मतलब ये अच्छे से डूब जाए, उतना पानी डालें। और अब इसमें डालेंगे हम वन फोर्थ कप धुली हुई इमली। इमली को मैंने तीन से चार बार धोया है दोस्तों, ताकि इसके ऊपर के जो छिलके या जो मिट्टी है वो अच्छे से निकल जाए। अब डालेंगे एक बड़ी प्याज, जिसे मैंने रफली चॉप कट किया है। चार मैंने हरी मिर्च डाली है। साथ ही एक बड़ा आलू लिया है, इसके मैंने बड़े टुकड़े किए हैं, छोटे टुकड़े करने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों। साथ ही डालेंगे गुड़। तो मैंने यहाँ पर वन फोर कप से थोड़ा ज़्यादा गुड़ डाला है। और अब इसमें डालेंगे हम नमक। नमक अभी ही स्वाद अनुसार डाल दीजिए और साथ ही हल्दी पाउडर भी ऐड करेंगे। दोस्तों, आज की जो chaat बन रही है ना, उसमें आपको ना ही अलग से गुड़ का पानी बनाना है और ना ही इमली का। सारी चीज़ें एक साथ डालिए और फटाफट इसे उबालिए और यकीन मानिए इतनी ज़्यादा टेस्टी ये chaat बनती है और बहुत ही जल्दी बनती है। तो अब इसमें तीन विज़ल आने के बाद इसे हमें धीमी आंच पर पंद्रह मिनट के लिए पकाना है ताकि सारी चीज़ें अच्छे से पक जाए। और जैसे ही कुकर का प्रेशर डाउन होगा हमें इसे खोल लेना है। दोस्तों, बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि इमली डालने से ये जो chole हैं पकेंगे नहीं। नहीं दोस्तों, आप देख सकते हैं chole बहुत अच्छे से पक चुके हैं, बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इमली भी पक चुकी है, गुड़ भी गल गया है और आलू भी अच्छे से पक चुके हैं। मतलब सारी चीज़ें एक ही बार में कंप्लीट हो जाएगी, जिससे ये chaat बनाना इतना आसान हो जाता है। और दोस्तों, जो बाज़ार की chaat होती है ना, बिल्कुल ऐसा ही स्वाद आता है इसमें। अब देखिए दोस्तों, जो आलू है ना, बस उसे हमें छोटे-छोटे टुकड़े करने हैं। तो हुआ ना हमारा समय की भी कितनी बचत हो गई। हमने बड़े आलू डाले थे जिसे ये पक गए हैं। अब हम इसे थोड़ा सा मैश कर रहे हैं तो इसके छोटे टुकड़े बन गए। और इसे थोड़ा ऐसा मैश करेंगे कि इसमें हमने जो प्याज, इमली और जो हमने गुड़ डाला था वो इसमें दिखाई ना दे, अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स हो जाए, ऐसा हमें इसे मिक्स करना है। अब दोस्तों ये जैसे ही मिक्स हो जाएगा, इसका कलर देखिए आप, बिल्कुल जो स्ट्रीट में जो chole chaat की जो कलर होती है ना, बिल्कुल ऐसा ही आया है इसमें। और ये ट्रिक आपको आज से पहले किसी ने नहीं बताई होगी, यकीन मानिए इसे घर पर ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो दोस्तों अब इसका तड़का लगाते हैं। तो इसके लिए आपको लेना है बटर। बटर का ही इस्तेमाल कीजिएगा और साथ ही थोड़ा सा तेल डालेंगे। साथ ही इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे और इसे थोड़ा सा भून लेंगे।
साथ ही इसमें मैंने जूलियन कट किया हुआ अदरक डाला है। अदरक का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसमें और अदरक को हमें थोड़ा सा कलर चेंज होने तक भून लेना है। जैसे ये भून जाएगा, हम इसमें दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हमने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, ये तीखी कम होती है, और एक चम्मच मैंने चाट मसाला डाला है। पहले इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे ताकि ये जले नहीं और जो हमारी चाट है ना, उसे ज़्यादा क्रीमी और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए डालेंगे एक चम्मच बेसन। बेसन को मसालों के साथ थोड़ा सा भून लेंगे और जैसे ही बेसन भून जाएगा ना, हमें इसमें ये जो chole हमने उबाल कर रखे हैं ना, वो डाल देने हैं। तड़का बनाने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं दोस्तों। तो आप समझ जाइएगा कि ये जो चाट है वो कितनी जल्दी और कितनी आसानी से बन जाता है। और इसमें स्ट्रीट जैसा स्वाद इसलिए आता है क्योंकि जो बाज़ार की जो चाट होती है ना, उसमें भी वो ज़्यादा मसाले नहीं डालते हैं। फटाफट सारी चीज़ें उबालते हैं, ऊपर से मसाले डालते हैं और हमें परोसते हैं। तो बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा ही स्वाद आता है दोस्तों। और इसमें जो बटर डाला है ना हमने, उससे तो बहुत अच्छा स्वाद लगता है। मिक्स करने के बाद मैंने इसे थोड़ा सा मैश किया है ताकि इसके अंदर जो इमली, आलू, जो चने हैं, उसे थोड़ा सा मैश करने से ना ये खाने में और भी ज़्यादा क्रीमी लगती है। अब इसे हमें पकाना है, लेकिन अगर आपको नमक कम लग रहा है तो थोड़ा नमक ऐड कीजिए और इसे मिक्स करके धीमी आंच पर 10 मिनट के लिए पकाइए ताकि इसका स्वाद बहुत अच्छा आएगा। और जैसे ये पकते रहता है ना, आप खुद महसूस करेंगे कि बिल्कुल बाज़ार जैसी चाट जैसी ही खुशबू आती है। अब ऊपर से हमें डालना है हरा धनिया और ये जूलियन कट किया हुआ अदरक। और जैसे ही ये 10 मिनट पक जाए, गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए और इसे गर्मा गर्म परोसिए। दोस्तों, आज मैं इस chole chaat को पपड़ी के साथ परोस रही हूँ, लेकिन आप इसे समोसे के साथ या कचौड़ी के साथ भी परोस सकते हैं, जिससे ये समोसा चाट या कचौड़ी चाट भी बन जाएगी। तो मैंने इसके ऊपर क्रश की हुई पपड़ी डाली है, साथ ही डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। ठंडी ठंडी आपको मीठी दही डालनी है इसके ऊपर, बहुत ही अच्छा जायका आता है। साथ ही हरी चटनी डालेंगे, तो स्पाइसी चटपटी हरी चटनी डालिए और अगर आपको इमली की चटनी डालना है तो डालिए, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि हमारी चाट पहले ही खट्टी और मीठी है। अब दोस्तों इसमें हमें डालना है कटे हुए टमाटर और साथ ही हमने ये सेव डाली है, नमकीन जिसे कहते हैं। तो ये हमारी चाट बन चुकी है जो बहुत बहुत आसान तरीके से बनी है और इसे एक बार आप बना लेंगे ना तो बाकी सारे तरीके भूल जाएंगे, ये मेरी गारंटी।
तो है ना दोस्तों, बहुत ही शानदार और आसान रेसिपी जो जल्दी बन जाएगी, लेकिन स्वाद में कोई भी कमी नहीं रहेगी। तो इसे बनाकर ज़रूर देखिएगा। बनाने के बाद हमें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो रेसिपी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, इसे शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।